साउमी ने दोस्तों हाल ही में भारती बाजाय में अपना एक और बजट स्मार्टफोन लॉंच किया है और वो स्मार्टफोन ने दोस्तों Redmi 10 जो दोस्तों आपको काफी बैठर स्पेसिफिकेशन और फीचर्स के साथ देखने को मिलता है मुख्या स्पेसिफिकेशन के दोस्तों अगर बात की जाए तो ये स्मार्टफोन आपको स्नैप्डेगन के पाल कुछ चीफ सेट, 50 HP के प्राइमरी कैमरा सैटप और 6000 मेगार के दमदा बैटरी के साथ देखने को मिलता है और दोस्तों इसी स्पेसिफिकेशन के साथ कुछ टाइम पहले ही Realme C35 स्मार्टफोन को भालती बाज़ा में लौच किया है तो यहाँ पर दोस्तों काफी सारे users को यह confusion हो सकती है कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है इन दोनों में से कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहिए तो आपके इसी confusion को दूर करने के लिए दोस्तों ये वीडियो में लेके आया हूँ इस वीडियो में दोस्तों हम इन दोनों स्मार्टफोन की detail comparison करने वाले हैं इसके बाद हम आपको बताएगी कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है आपको इन दोनों में से कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहिए तो देर ना करते हुए चलिए दोस्तों सुरू करते हैं ए गाईस मैं हूँ जिगनेस आप देखना है क्याम छोटेक आएस सुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इन दोने स्मार्टफोन की बिल्ड कॉलिटी और इसकी डिजाइन के बारे में तो यह दोने स्मार्टफोन दोस्तों आपको फुल यू प्लास्टिक बिल्ड के साथ देखने को मिलने वाले हैं दोने स्मार्टफोन में दोस्तों बैक प्लास्टिक की दी गई है फ्रेम फ्लास्टिक की दे हुई है जड़के फ्रंट में आपको कॉर्णि गोरिला ग्लास का प्रोटेक्शन मिलने वाला है यहां पर डूस्तों रिट्मी 10 स्मार्टपॉन में आपको कॉर्णि गोरिला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिल जाएगा तो build quality की दोस्तों के बात की जा स्लाइक मिलने वाली है जबकि नीची के वाइक कमशनें का ब्रांडिंग मिल जाएगी सब्सक्राइब दोस्तों आपको फ्लैट डिजैन के साथ देखने को मिल जाएगा जहां पर दोस्तों बैक से टॉफ लेब कॉनर पर कंपनी नी तिन केमरे के हाउसिंग दे हुई है दोस्तों स्मार्टफोन का लुक आपको डिट्टू आईफोन के जैसे देखने को मिलने वाला है जहां पर दोस्तों नीची के और कंपनी के ब्रांडिंग मिल जाएगी जबके फ्रंक में आपको वाटर स्मार्टफोन एंडुट इलिए और मिल जाती है क्योंकि दोस्तों यह काफी जैदा यूजर फैनली स्ट्रम मानी जाती है डिस्प्ले के दोस्तों अगर बात की जाए तो रेडिमी के स्मार्टफोन में आपको बड़ी एचली प्रस IPS LCD डिस्प्ले मिलने वाली है जो दोस्त जो 1329Sv के देशियू 1650 के साथ आएगी जिसके प्रिग ड्रेट nur 400 drs फोल से गोले वाली तो यहां दोस्तों कॉआफी कासे डिस्प्ले मिल जाती है अब बात करते हैंhal की स्मार्टफोन के डिस्प्रे के बाले में तो इस स्मार्टफोन में आपको 626 इंट की फुल-HD-ब्रस IPS LCD डिस्प्रे मिल जाती है जो जो डोस्ट टें-टी-शिय्ट के साथ आती है तो यहां पर दोस्तों बाजी-मार जाती है रियल्मी की डिस्पेश क्योंकि दोस्तों जहां पर आपको रेडमी के स्मार्टफोन में HD plus display मिलती है तो इस स्मार्टफोन में आपको फुल HD plus display मिल जाती है अब बात करते हैं performance की तो दोस्तों रेडमी के स्मार्टफोन में आपको कॉल्कॉम का सांदर श्नेपडेकर 680 चीप सेट मिलने वाला है जो की दोस्तों शिक्स नेडोमेटर पर बना हुआ पावरफुल फॉर्ज चीप सेट है यहां पर दोस्तों आपको डेटवी के परफोमर्स से कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली यहां पर दोस्तों हिटिंग के इस्यू भी काफी कम देखने को मिलते हैं और गेमिंग और ग्राफिस को सब्वालने के लिए यहां पर दोस्तों एड्री ने 610 जिप्यू का इस्निमाल किया हुआ है तो प्राइस के इसाफ़ से दोस्तों काफी तगड़ा चीप सेट आपको यह स्मार्टफन यूनिसोकेटी 666 चीप सेट के साथ आपको देखने को मिलने वाला है जो कि दोस्तों बारा नैनोपेटर पर बना हुआ चीप सेट है यह चीप सेट दोस्तों एनरजी एफिशन है लेकिन दोस्तों यहां पर हिटे ही के इस्यू आपको काफी ज्यादा सुन मतंतर के मुकाबले देडमी के स्मार्टफन में आपको काफी तगडा चीप सेट मिलने वाला है मैं जिसके मैं चमस्तों को यहां-पर मिलने जाए तो यहाँ पर आपको टिपल लिए कैमरा सेटप मिलने वाला है जिसका मेन कैमरा 250 MP का खोने वाला है जबकि 2 MP का मैकर और 2 MP का देफ सरसलेस कंपनी ने यहाँ पर दिया हुआ है सेल्फी ये वीडियो करने के लिए भी दोस्तो यहाँ पर आपको एट MP का एक अच्छा खासा कैमरा सेटप मिल जाता है तो ओवरल दोस्तो कैमरा सेटप के बात की जाए तो दियार में यहाँ पर बाजी मार जाता है क्योंकर दोस्तो आपको देड़मी के तुलना में कापके अच्छा कैमरा सेटप इस स्मार्टफोन में दोलोई साथ देखने को मिल जाता है बैटरी के दोस्तों के बात की जाए तो Redmi 10 स्मार्टफोन में आपको 6,000 मेगाट के दमदा बैटरी मिलने वाली है जो दोस्तों 18-0 Fast Sizing Support के साथ आएगी जो आपको दोस्तों 2 दिन का बैटरी बैकप आसानी से देने वाली है वहीं दोस्तों Realme के स्मार्टफोन की बात की जाए तो इस स्मार्टफोन में आपको 5,000 मेगाट की बैटरी ही मिलती है जो दोस्तों 18-0 Fast Sizing Support के साथ आएगी तो दोस्तों यहाँ को Redmi के स्मार्टफोन की तुलना में Realme के स्मार्टफोन में काफी कम बैटरी देखने को मिलती है अधर connectivity के दोस्तों कर बात की जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में आपको 3G, 4G, Wi-Fi, GPS, Bluetooth and USB Type Support जैसे connectivity features देखने को मिलने वाला है Color Option के दोस्तों के बात की जाए तो Redmi का स्मार्टफोन आपको Green, Black & View तिन कलार अप्सों के साथ देखने को मिलने वाला है जबकि Realme C35 स्मार्टपोन आपको Black & Green दो कलार अप्सों के साथ ही देखने को मिलने वाला है अब बात करते हैं वनेट की तो यह दोनों स्पार्टपोन दोस्तो आपको दो वनेट में देखनां को मिलते हैं और पहले हैं दोस्तो रेट में 10 की पार्ट राइन स्पहर्ट से日本 में 12,900 रुपे रखे हुई है अब बात करते हैं Realme C35 स्मार्टपॉन की तो दोस्तों इस स्मार्टपॉन का पहला वैरेट है 4GB RAM और 64GB फॉर्स्ट वह जिसकी किम्मत कम्ती ने 11,900 रुपे रखे हुई है जबके स्मार्टपॉन का दूसरा वैरेट है 4GB RAM 118GB फॉर्स्ट वह जिसकी किम्मत कम्ती ने 12,900 रुपे रखे हुई है अब बात करते हैं कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टपॉन बेश्ट है तो दोस्तों आपको रियल में के स्मार्टपॉन में फुल HD प्लस दिस्पे और एक अच्छा खासा कैमरा सेटप मिल जाता है और वहीं दोस्तों रिय्ट में 10 कि अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको अच्छी कासी बैटरी मिल जाती है पाफुल चिप सेट मिल जाता है और एक बड़ी डिस्पे मिल जाती है तो ओवरल दो गहने बता सकते हैं चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय बारत